नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका NAMOTECHNICIANFitterMaster में। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में fundamental deviation को जानेंगे, HoleBasisSystem को जानेंगे, shaft basis system को जानेंगे और वीडियो के लास्ट में हम लोग इस तरह के क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग देख के बोल देंगे कि ये कौन सा fit में आता है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग fundamental deviation के बारे में जान लेते हैं कि fundamental deviation क्या होता है। तो फ्रेंड्स, fundamental deviation या तो लोअर डेविएशन होता है या फिर अपर डेविएशन होता है। तो किस केस में लोअर डेविएशन होगा और किस केस में अपर डेविएशन होगा, इसको थोड़ा सा हम लोग ग्राफिकली समझ लेते हैं। ठीक है, तो इस तरह का मैं डायग्राम बना लेता हूँ। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, fundamental deviation में क्या होता है, जो, जो डेविएशन जीरो लाइन के नज़दीक रहता है वही fundamental deviation होता है। ठीक है, तो ये अपर डेविएशन हो जाएगा और ये लोअर डेविएशन हो जाएगा। तो इस केस में हमारा जो लोअर डेविएशन होगा यही हमारा fundamental deviation होगा। अगर टॉलरेंस जोन जीरो लाइन के ऊपर रहे तो fundamental deviation हमारा लोअर डेविएशन होगा, और अगर टॉलरेंस जोन जीरो लाइन के नीचे रहे तो जो अपर डेविएशन होगा ये अपर डेविएशन होगा और ये लोअर डेविएशन होगा। तो अगर टॉलरेंस जोन जीरो लाइन के नीचे रहे तो अपर डेविएशन जीरो लाइन के नज़दीक होगा, इसलिए अपर डेविएशन हमारा fundamental deviation होगा जब टॉलरेंस जोन हमारा जीरो लाइन के नीचे रहे। क्लियर? तो अब हम लोग समझेंगे HoleBasisSystem और shaft basis system को। तो फ्रेंड्स, HoleBasisSystem में क्या होता है, होल का टॉलरेंस जोन, ठीक है, इस तरह से रहता है, और जो लोअर डेविएशन होता है, ठीक है, ये अपर डेविएशन है और ये लोअर डेविएशन। तो फ्रेंड्स, इसका लोअर डेविएशन जो होता है वो जीरो लाइन में ही रहता है। ठीक है, तो हम लोग कह सकते हैं इसका लोअर डेविएशन जीरो होगा। तो जीरो लाइन के नज़दीक हमारा लोअर डेविएशन है, ठीक है, तो लोअर डेविएशन ही हमारा fundamental deviation होगा। तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि HoleBasisSystem में fundamental deviation जीरो होता है। क्लियर? और अब हम लोग जान लेते हैं shaft basis system को। तो फ्रेंड, shaft basis system में क्या होता है, शाफ्ट का टॉलरेंस जोन, ठीक है, इस तरह से बनेगा, और जो अपर डेविएशन होगा, ठीक है, अपर डेविएशन इसका जीरो लाइन में रहेगा, तो अपर डेविएशन इसका जीरो हो जाएगा, तो कह सकते हैं कि fundamental deviation भी जीरो होगा। ठीक है, तो होल के केस में fundamental deviation को एच से डिनोट किया जाता है और शाफ्ट को स्मॉल एच से, ठीक है। तो fundamental deviation जो होता है होल के लिए कैपिटल लेटर से, ठीक है, होल के लिए कैपिटल लेटर से आप देख सकते हैं इस डायग्राम में कैपिटल लेटर से इंडिकेट किया जाता है और शाफ्ट के लिए स्मॉल लेटर से इंडिकेट किया जाता है। क्लियर। तो fundamental deviation कितना होता है? According to B I S system 25 fundamental deviation होता है, ठीक है। तो ए से जेड तक होता है। क्लियर। तो जेड ए से जेड तक fundamental deviation होता है। यहां से हम लोग क्या करेंगे, I L O Q और डब्ल्यू को हटा देंगे और इसके जगह पर हम लोग J S Z A Z B और जेड सी को इंक्लूड कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमारा fundamental deviation हो जाएगा 25, ठीक है। तो इस डायग्राम में आप देख सकते हैं जो fundamental deviation है, ठीक है, इसमें 25 fundamental deviation है और आपको इस डायग्राम में दिखाया गया है जो इसका पोजीशन है, ठीक है, जो टॉलरेंस जोन का पोजीशन है उसको इस डायग्राम में दिखाया गया है। तो Hole basis system और shaft basis system में क्या है, तो इंडस्ट्री में क्या होता है, इंडस्ट्री में Hole basis system को यूज किया जाता है, Hole basis system को यूज किया जाता है। इसमें क्या करना होता है कि जब भी असेंबली हम लोग बनाते हैं, ठीक है, जब भी हम लोग असेंबली बनाते हैं या कोई fit बनाते हैं तो हम लोग होल का साइज को कांस्टेंट रखते हैं, होल का साइज को फिक्स्ड रखा जाता है और जो शाफ्ट का साइज होता है उसमें वेरी किया जाता है, शाफ्ट का साइज में वेरी किया जाता है डिफरेंट फिट्स को प्राप्त करने के लिए, ठीक है। तो इंडस्ट्री में Hole basis system को क्यों अपनाया गया है, क्योंकि ये इकोनॉमिकल है, इसमें कम खर्चा पड़ता है, ठीक है। होल का साइज को फिक्स्ड रखा जाता है और शाफ्ट का साइज में चेंजेस किया जाता है, ठीक है। shaft basis system में अगर हम लोग इस shaft basis system के अनुसार अगर हम लोग अगर हम लोग असेंबली बनाते हैं तो हमें शाफ्ट को कांस्टेंट रखना होगा और होल के ऊपर, मतलब होल को हम लोग वेरी कर सकते हैं। तो होल के ऊपर हमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑपरेशन करने होंगे, जैसे ड्रिलिंग करना होगा, रिमिंग करना होगा, बोरिंग करना होगा, तो बहुत सारे ऑपरेशन करने होंगे और डिफरेंट डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट का भी हमें यूज करना होगा, जिसके चलते उसमें खर्चा ज़्यादा होता है। तो इसीलिए जो है इंडस्ट्री में Hole basis system को यूज किया जाता है। अब हम लोग जो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसको सॉल्व करना सीखेंगे, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन को आप देख के इजीली बोल पाओगे कि ये कौन सा fit है। तो अभी थोड़ा देर पहले मैंने आपको क्लियर कराया कि जितना भी असेंबली बनता है, ठीक है, जितना भी असेंबली बनता है वो Hole basis system से बनता है। क्लियर।
तो Hole Basis System में हम लोग fundamental deviation को कैपिटल एच से डिनोट करते हैं होल के लिए और शाफ्ट के लिए स्मॉल एच से। तो ठीक है, इस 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 fit में आप देख सकते हैं एच दिया हुआ, कैपिटल एच दिया हुआ है, सिक्स दिया हुआ है। सिक्स क्या है, ये टॉलरेंस है, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन में अगर हमें पूछा जाए कि ये कौन सा fit है तो हम लोग इस टॉलरेंस को उतना ध्यान नहीं देंगे, ठीक है, क्लियर। तो 25 फंडामेंटल, ये क्या 25 बेसिक साइज है, ठीक है, और हमें इससे पता करना है कि ये कौन सा fit है। तो एच दिया हुआ है मतलब ये Hole Basis System है, क्लियर। तो ये क्या हो जाएगा, Hole Basis System का टॉलरेंस जोन इस तरह से बनता है। और स्मॉल जी का, स्मॉल जी का आप देख सकते हैं इसका पोजीशन कहाँ पे है, इस तरह से है, ठीक है। ये Hole Basis System है, ठीक है, ये ये Hole Basis System का डायग्राम है, टॉलरेंस जोन है, ठीक है। तो इसमें आप देखेंगे ये हॉल हॉल इसका टॉलरेंस कहाँ पे होगा, टॉलरेंस जोन यहाँ पे होगा, और जी का पोजीशन कहाँ पे, यहाँ पे। तो इस केस में हम लोग कह सकते हैं जब होल का टॉलरेंस जोन, ठीक है, ये होल का टॉलरेंस जोन है, जब होल का टॉलरेंस जोन शाफ्ट के टॉलरेंस जोन के ऊपर होता है तो वो fit हमारा क्या होता है, क्लियरेंस fit होता है, वो fit हमारा क्लियरेंस fit होता है, क्लियर। अब हम लोग एक एग्जांपल लेंगे इंटरफेरेंस fit का, ठीक है। तो हमारा इस तरह से fit दिया हुआ रहेगा, ठीक है, मान लीजिए टी सिक्स दिया रहेगा। तो इससे हम लोग एच हमारा है मतलब इस तरह का डायग्राम बनेगा Hole Basis System का, ठीक है। टी का पोजीशन देखेंगे कहाँ पर है, इसके ऊपर है, क्लियर। तो ये हमारा हो जाएगा इंटरफेरेंस fit, क्योंकि शाफ्ट का टॉलरेंस जोन होल के टॉलरेंस जोन के ऊपर है, तो इस केस में हमारा हो जाएगा इंटरफेरेंस fit. अब हम लोग देखेंगे ट्रांजिशन fit के बारे में, ठीक है। तो ट्रांजिशन fit मान लीजिए इस तरह से अगर दिया हुआ रहेगा तो क्या हो जाएगा, Hole Basis System का डायग्राम इस तरह से बनेगा। और जे सिक्स, जे देखेंगे हम लोग, जे का, जे हमारा टॉलरेंस जोन के साथ ओवरलैप करेगा, इस तरह से इसका टॉलरेंस जोन बनेगा। तो हम लोग कह सकते हैं ये ट्रांजिशन fit है, ठीक है। जब दो टॉलरेंस जोन होल और शाफ्ट का टॉलरेंस जोन ओवरलैप करे तो हमारा हो जाएगा ट्रांजिशन fit, क्लियर। तो इस तरह के हम लोग fit को देख के इजीली बोल पाएंगे कि ये कौन सा fit है, क्लियर। तो अगर Hole Basis System, ठीक है, अगर Hole Basis System मतलब इस तरह का कोई भी अगर रहे, क्वेश्चन रहे, ठीक है। तो जब Hole Basis System होगा तो क्या होगा, अगर शाफ्ट के लिए सपोज शाफ्ट के लिए क्या होगा, अगर ए से जी तक, ठीक है, अगर ए से यहाँ से देखिए, अगर ए से लेकर जी तक दिया हुआ रहेगा, ठीक है, यहाँ पर अगर ए से लेकर ए से लेकर जी तक दिया हुआ रहेगा तो क्या हो जाएगा, ये क्लियरेंस fit, ठीक है। और अगर यहाँ पर जे से लेकर जे से लेकर एन तक ओवरलैप कर रहा है, जे से लेकर एन तक ओवरलैप कर रहा है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ट्रांजिशन fit, ठीक है। और अगर उसके बाद पी से लेकर जेड सी तक दिया हुआ रहे तो वो हमारा हो जाएगा इंटरफेरेंस fit. क्लियर। तो फ्रेंड्स आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि Fitter से रिलेटेड मैं जो भी इस तरह के वीडियो बनाऊं समय पर आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।